और इसी बीच हमारे संवाददाता ने aap नेता Jasmine Shah से बातचीत की है, सुनिए।
केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में aam aadmi party सामूहिक उपवास रख रही है। Jasmine Shah है। जैस्मिन जी, क्या संदेश आप लोगों को देना चाह रहे हैं सामूहिक उपवास से?
देखिए, देश में चल रही तानाशाही के खिलाफ आवाज उठाने के लिए आज देश भर में ये सामूहिक उपवास का कार्यक्रम रखा गया है। आज देश की जनता देख रही है कि कैसे अरविंद केजरीवाल जी को एक पूरे फर्जी मुकदमे में बिना कोई सबूत के, बिना कोई तथ्य के, केवल और केवल फर्जी गवाहों के बयानों के आधार पर आपने एक सिटिंग मुख्यमंत्री को जेल के अंदर बंद कर दिया। तो जो कोई ये देख रहा है, सब एक ही लोग एक ही चीज कह रहे हैं कि आज ये जो हो रहा है अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ वो बिल्कुल गलत है। आ, और लोग ये कहना चाह रहे हैं कि अब जो भाजपा के भी समर्थक है वो भी यही कह रहे हैं कि हमने मोदी जी को वोट इसलिए नहीं दिया था कि आप देश से विपक्षी खत्म कर दो। तो ये बिल्कुल गलत हो रहा है और देश की जनता एक संदेश देना चाहती है कि आज के उपवास कार्यक्रम से कि अरविंद केजरीवाल जी, आप तानाशाही के खिलाफ इस लड़ाई में आप अकेले नहीं हैं, हम आपके साथ हैं और हमारी प्रार्थना और हमारा आशीर्वाद आपके साथ है।
रामलीला मैदान में विपक्षी नेताओं का आपको साथ मिला था, क्या इससे रिलेटेड भी कुछ इंडिया अलायंस के नेताओं से बातचीत हुई है कि सामूहिक उपवास में हिस्सा लेंगे?
देखिए, आज का कार्यक्रम एक सामाजिक कार्यक्रम है। आज हमने देश की तमाम जनता को आह्वान दिया है कि तानाशाही के खिलाफ लड़ाई लड़ने का कर्तव्य हर देशभक्त का है और अगर लोकतंत्र ही नहीं बचा तो क्या aam aadmi party, क्या बी जे पी। तो जो इकतीस मार्च की रैली थी वो इंडिया अलायंस की रैली थी, उसमें आपने देखा तमाम विपक्षी नेता, दिग्गज नेता कंधे से कंधा मिलाकर एक ही स्वर में कह रहे थे कि केजरीवाल जी की गिरफ्तारी गैरकानूनी है, गलत है, उनको तुरंत रिहा करना चाहिए। आज के कार्यक्रम ने में हमने देश की जनता को एकजुट किया है और इसमें हम भाजपा के भी समर्थक से कहते हैं कि ये समय आ गया है कि आपको भी अपनी आवाज बुलंद करनी पड़ेगी, वरना देश में लोकतंत्र ही नहीं बचेगा।
आखिरी सवाल जैस्मिन जी, क्योंकि बाकी पार्टियों का चुनाव प्रचार शुरू हो गया, आपके बड़े नेता हालांकि रिहा हुए हैं संजय सिंह, क्या कोई प्लान बनाया कि आप कैसे प्रचार होगा aam aadmi party लोकसभा चुनाव को लेकर?
नहीं, बिल्कुल पूरा aam aadmi party का पूरा प्लान बना हुआ है। आपने देखा कल तमाम मीटिंग्स दिन भर जारी थी। पंजाब में जहां हम तेरह लोकसभा चुनाव की सीटें लड़ रहे हैं, वहां पे बड़ी बड़ी मीटिंग्स, कार्यकर्ताओं के सम्मेलन हो रहे हैं। तो चुनाव लड़ाई अब दस गुना ज्यादा मेहनत से aam aadmi party का हर कार्यकर्ता करेगा। भाजपा को लगता है कि एक अरविंद केजरीवाल को बंद कर दोगे तो आप लोकसभा प्रचार कैसे करोगे, लेकिन वो भूल जाते हैं कि केजरीवाल जी एक व्यक्ति नहीं है, वो एक सोच है और उनके साथ जो तानाशाही हो रही है उनको जैसे गिरफ्तार कर दिया है, तो आज aam aadmi party का हर एक कार्यकर्ता दस गुना ज्यादा मेहनत करके लोकसभा चुनाव में मोदी जी को हराएगा।